नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे बहुत इम्पोर्टेंट और प्रॉब्लम है, हर व्यक्ति पुरुष ये चाहता है कि वो अपना semen डोनेट करे। तो अक्सर मैसेजेस होते हैं या फ़ोन कॉल्स होते हैं हॉस्पिटल में कि मैं semen डोनेट करना चाहता हूँ और कैसे करें, आपके ivf सेंटर में semen डोनेट करा जा सकता है। तो दोस्तों, जब से एक हमारी पिक्चर आई थी vicky donor, उसको देखने के बाद हर व्यक्ति ये चाहता है कि वो semen डोनेट कर सके और उसको ऐसा लगता है कि ये डोनेट करने से उसको बहुत सारे लाभ होंगे या फाइनेंशियली बहुत लाभ होंगे। तो जी हाँ, आज हम बात करेंगे कि semen कौन डोनेट कर सकता है और semen donation कैसे हो सकता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है और इसका सारा जवाब मैं देना चाहूँगी और इसके बारे में हम तफसील से बात करेंगे आज। और मैं हूँ doctor Arshi Iqbal, Arshi fertility centre Kota से पिछले 25 इयर्स से रिप्रोडक्टिव कंसल्टेंट हूँ मैं और बहुत सारे निसंतान दंपत्ति लाभान्वित हो चुके हैं। तो दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं उस पे बने रहिए, मैं आपको पूरी डिटेल्स में बताऊंगी, क्योंकि ये इतना आम पूछे जाने वाला सवाल है कि मुझे लगा इस टॉपिक पे बनाना चाहिए एक वीडियो, जिससे कि ये थोड़ा सवाल कम पूछा जाए। और अगर आपको मेरा ये लगता है कि वीडियो फ़ायदेमंद है और इससे आपको कुछ जानकारी मिली तो please do like and subscribe my video. और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो डोनेट कौन कर सकता है semen? मैडम, मैं आपका डोनर बनना चाहता हूँ semen डोनेट करने के लिए, मैं आपके सेंटर को रेगुलर donation देना चाहता हूँ semen का। मैडम, आप मुझे कितने पैसे देंगी? मैडम, मैं बहुत स्ट्रांग हूँ और मैडम मेरी है ना वीर्य की क्वालिटी बहुत अच्छी है। मैडम, मैं रेगुलर है ना बन सकता हूँ इसके लिए। तो ये कुछ सवाल आते हैं। अब सवाल ये है कि ये सवाल कहाँ से आते हैं और इतने लोग डोनेट करना चाहते हैं semen, तो ये उनको कैसे आइडिया लगता है कि वो semen डोनेट कर सकते हैं? तो जनाब, एक मूवी आई थी आज से कुछ साल पहले जिसका नाम था vicky donor, और उसमें लोगों ने उस मूवी को देख के एक चीज़ समझी कि कोई भी व्यक्ति चाहे वो जाके डोनेट कर सकता है। तो बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं आज ये आपको विस्तार से बताऊंगी कि कौन डोनेट कर सकता है। फिर जब आ, उनको ये कहा जाता है कि आप यहाँ डोनेट नहीं कर सकते, ये ART क्लिनिक है, तो वो कहते हैं कि हम कहाँ जाएं। तो आज उस पर हम बात करेंगे। तो एक व्यक्ति है जो आपको semen, अपना semen डोनेट करना चाहता है किसी फर्टिलिटी क्लिनिक को, तो वो क्या करे? तो सबसे पहली चीज़ कि सरकार ने एक कानून बनाया है जो जिसके तहत ivf उसके अंडर में आता है, जो कि 2022-23 में गैजेट हुआ है। तो उस कानून के तहत आप वीर्य डोनेट कर सकते हैं केवल ART Bank में, क्योंकि अब ART Bank, IVF क्लिनिक और IUI क्लिनिक तीनों अलग-अलग हो गई हैं। अब कोई भी व्यक्ति डोनेट कर सकता है, परंतु ivf क्लिनिक में नहीं कर सकता, वो ART Bank में जाके कर सकता है। अब दूसरा सवाल आता है ART Bank कहाँ होता है? तो ART Bank सरकार में रजिस्टर्ड बैंक होता है, जहाँ पे वो महिला जो अंडे प्रोवाइड करती है, जो अंडे बनाने के लिए अपने अंडे देती हैं और जो पुरुष अपने शुक्राणु देते हैं, ART Bank के थ्रू ही होता है। तो वहाँ पे जो कानून है वो उसके तहत वो बंदा वहाँ रजिस्टर होता है ART Bank में, उसका कुछ आधार कार्ड लगता है और जांचें करी जाती हैं। उन जांचों में कुछ खून की जांचें होती हैं, कुछ पेशेंट की पूरी प्रोफाइल का एक रजिस्टर बनता है जिसमें उसकी पूरी एंट्री होती है। उसके बाद उसका पूरा पेपर वर्क करा जाता है, जो कंसेंट्स होती हैं। उसके बाद अभी जो ART एक्ट है उसके तहत कोई भी व्यक्ति केवल एक बार अपना वीर्य दान में दे सकता है, एक बार डोनेट कर सकता है वीर्य को। तो जैसा पहले मूवी में दिखाते हैं कि एक ही व्यक्ति बार बार जब मर्जी आए जब डोनेट कर रहा है, तो आ, मैं बताना चाहूँगी कि एक व्यक्ति केवल एक ही बार डोनेट कर सकता है, उसका सैंपल एक ही बार यूज़ हो सकता है, क्योंकि सरकार ने जिसको भी आप डोनेट करोगे उसका आधार कार्ड के साथ आपका आधार कार्ड लिंक कर दिया है। तो जैसे ही आप किसी एक व्यक्ति के डोनर बनते हो तो आप अगले को डोनेट नहीं कर सकते। तो वन डोनर वन रेसिपिएंट वाली थ्योरी लागू हो गई है, जो कि ART Bank फॉलो करता है। अब सवाल ये आता है कि ये ART Bank कहाँ है? तो ये ART Bank राजस्थान है। तो आप राजस्थान के पोर्टल पे जाएंगे, तो वहाँ पे आपको जाके पता चलेगा कि कौन-कौन सी ART Bank है और कौन रजिस्टर्ड ART Bank है, क्योंकि आज की तारीख में जो रजिस्टर्ड ART Bank है वो ही डोनर ले सकता है और वही उनको रजिस्टर करके दूसरे रजिस्टर्ड ART क्लिनिक को वो डोनर के सैंपल प्रोवाइड करा सकता है। तो ये कि कोई भी जगह पे डोनेट करा जा सकता है semen को, तो बिल्कुल गलत है। केवल ART Bank में जाके डोनेट करा जा सकता है। फिर कई सवाल ऐसे भी आते हैं कि मैडम हम तो डोनेट नहीं करना चाहते। ये अभी रिसेंट है ना मेरे पास सवाल आया था कि मैडम आ, मेरी एक नोन है, उनको आ, उनके हस्बैंड से बच्चा नहीं चाहिए और वो चाहती हैं कि किसी दूसरे का वीर्य डले और वो जो दूसरे का वीर्य है वो डोनर donation से भी नहीं हो, मतलब ART Bank से भी नहीं हो, वो अपना साथ उस डोनर को भी लेके आएंगे तो आप उसका IUI कर दीजिए। तो मैं इसका भी सवाल, क्योंकि ये भी सवाल मैंने काफ़ी बार सुना है कि हम ART Bank का डोनर नहीं लेंगे, हम हमारे साथ डोनर लाएंगे, तो ये तो पत्नी लाना चाहती थी डोनर, और है ना इसमें आप पति को ना बताएं। तो मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि कानून के तहत पति और पत्नी एक यूनिट होता है। अगर किसी भी व्यक्ति का डोनर वीर्य का इस्तेमाल होता है तो वहाँ पे पति पत्नी दोनों उस कंसेंट पे साइन करते हैं, जहाँ पे आप पति ये देगा कि हाँ उसको पता है और वो डोनर वीर्य के लिए सहमति दस्तखत करेगा जो डोनर कंसेंट है, और एक एफिडेविट बनेगा जिस पे है ना वो ये सारी चीज़ें लिखी जाएंगी और वो एफिडेविट ART Bank के पास जाता है। तो अब आपका कहना होता है कि हम डोनर अपना लेके आएँ तो आप उसको इस्तेमाल कर लीजिए, फ़र्क क्या पड़ता है कानून। तो देखिए कानून बिल्कुल बहुत इम्पॉर्टेंट है, ये गैजेट लॉ है और जो क्लिनिक है वो रजिस्टर्ड होना ज़रूरी होती है और रजिस्टर्ड क्लिनिक पे ये काम होता है। तो ये दंडनीय अपराध है अगर आप बगैर पति को बताए ना पत्नी का IUI कर देंगे, और ये नामुमकिन है। केवल अगर IUI donor होता है तो वो डोनर सैंपल ART Bank से आता है जो कि रजिस्टर्ड होता है, सरकारी रजिस्टर्ड लिस्ट में होता है, और जहाँ पे IUI होता है वो एक रजिस्टर्ड क्लिनिक होना चाहिए। कोई भी अनरजिस्टर्ड क्लिनिक या हॉस्पिटल में IUI नहीं करा जा सकता, इस पे दंडनीय कार्रवाई करी जा सकती है। और दूसरा, कई बार हस्बैंड भी जो होते हैं वो ये सवाल करते हैं कि आप डोनर बैंक से ना लेके हम अपना डोनर ले आएंगे, अपने ब्रदर को ले आएंगे। तो देखिए IUI के लिए या किसी भी ivf में जब डोनर सैंपल यूज़ होता है तो ये कानूनन अपराध है और यहाँ पे कानून अलाउ नहीं करता कि आपके ब्रदर का या आप जिसको लेके आए उसको यूज़ करा जा सके। दूसरा, जो semen बैंक से सैंपल आता है वो क्वारंटीन करा हुआ होता है, छः महीने रखा हुआ होता है, जिससे कि उसमें कोई ऐसी बीमारी जो एक दूसरे को फैले वो ना हो, और उस पर सारे टेस्ट लगे हुए होते हैं कि वहाँ पे वो बीमारी एक दूसरे से ना पहुँचे, जैसे कि एच I we, hepatitis, कुछ ये बीमारियाँ वी डी आर एल, सिफिलिस, ये ना हो एक दूसरे से। तो ये रखना क्वारंटीन करा हुआ सैंपल को बहुत ज़रूरी होता है। तो ये छः महीने से अधिक रखा हुआ सैंपल होता है, इस पे सारे टेस्ट लगाए हुए होते हैं। तो अगर आप किसी को लाते हो सपोज, तो उस पर वो टेस्ट नहीं करे हुए होते और उसकी ज़िम्मेदारी क्लिनिक की नहीं होती, और क्लिनिक कभी भी आपको किसी दूसरे के आपके लाए हुए वीर्य पे अनरजिस्टर्ड डोनर का सैंपल नहीं यूज़ करना को बिल्कुल मना कर देगा। एक और चीज़ मैं भ्रांति को दूर कर दूं, लोगों को लगता है semen जो डोनर्स होते हैं कि आप कितना पैसा दोगी, तो सबसे पहली चीज़ ART क्लिनिक कभी भी पैसा नहीं देती, आपको ART Bank जाना है। और ऐसा नहीं होता क्योंकि अब वन डोनर वन रेसिपिएंट का लॉ है, तो आप एक ही बार दान कर सकते हैं। तो इसमें ऐसा भी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा इसमें अमाउंट या बहुत बड़ा अमाउंट अर्न कर सकते हैं। तो ये भी चीज़ थोड़ी सी भ्रांतियाँ जो ये हैं कि किसी का भी वीर्य इस्तेमाल हो सकता है, इस भ्रांति को दूर करें। ART Bank से लिया हुआ ही वीर्य इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि क्वारंटीन करा हुआ होता है। ये भ्रांति कि बहुत सारा पैसा इसमें मिलता है तो ये भी नहीं है। ये भ्रांति के एक डोनर बहुत सैकड़ों सैंपल दे सकता है, ये भी भ्रांति है, ऐसा भी कानून अलाउ नहीं करता। तो मुझे उम्मीद है कि मेरे पास जो रोज़ फ़ोन आते हैं, जो रोज़ मैसेजेस आते हैं, उसका मैंने जवाब दिया होगा। ये वीडियो बनाने का रीज़न ये भी था कि अब जब भी कोई मैसेज या कोई फ़ोन आएगा तो मैं उनको ये लिंक दे दूँगी कि आप प्लीज़ इसको देख लीजिए और आप इसके नियमों से चलिए। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, मैंने आपके सवालों का जवाब दिया हो, और हर उस vicky donor के लिए जो semen डोनेट करना चाहता है, तो प्लीज़ आपको लगता है कि आपके ये और भी लोग हैं जो जानना चाहते हैं इस बारे में, तो उनको ये प्लीज़ लाइक एंड Subscribe करवाइए और शेयर कर दीजिए, जिससे कि ये लोगों की जो भ्रांति है कि हर कोई डोनेट कर सकता है वो ख़त्म हो। अगले वीडियो में फिर भेंट होगी, तब तक के लिए नमस्कार।